यह देखिए और अब हमें एक चम्मा जिसमें किसी पल्टे से लिया है यह देखिए ज्यादा नहीं बना है नमस्कार बिजी लावादी मैं मापका एक बार फिर स्वागत करते हैं आए ब्रेड रोल कैसे बनाते हैं यह मैंने दो आलू ले लिये थे जो मैंने अभी आपको विना दिखाए हमने इसको कद्धू कर दिया है चलिए यह बाएड आलू मैंने किया था और किस साइज का है में दो आलू ले रखे थे-अब इसका हमने कद्धू कस कर लिया है जो कि कद्धू कस के माध्यम से बिलकुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हमा यह देखे मैंने गैस को आनकर लिया है और इसमें हम ढौनेंगे सरसो का ते तो थोड़ा सा हम सरसो का तेल डाल रहे हैं ये इसको घ्राओ करते हैं और इसमें हम क्या क्या ढालेंगे ये मिर्च 2 से 3 हरी मिर्च है और थोड़ा सा कुटा लाई मिर्च है स्वाधा नुशार और हींग है एक पिंच यह देखिये एक पिंच ही गिंग है और जीरा भी है जो कि यह भी स्वाधा-नुशारी है दो आलू के इसाब कि आपसे मैंने स्वादा अमसाही ले रुट था हैं तो दीखिए आमने जीरा डाल दिया है और हरी मिर्च डाल दिया है अब हम इसको प्राई करते रेंगे कि दिखेंगे हैं तो ब्रॉट कि अ तक टुर्णे रिया जब कि नॉटिए नाल पर दालते हैं तक पहले हम काई बहुत भड़ बनाने के जवानी हप्ताइब करते हैं इसका के अलग आता रहा है जोह हम सकते बिलाते हैं अलग अलग अल्या पाउडा रंचो पाउडा जीजा जो भी बिलाते हैं अब ये बूखने के बाद इसमें आप देखेगा इतना अप्षी का लेवर आए तो सबसे पहले हम डालेंगे हरी रावाद ने खास हमारा है हरी राम तर दमालू मसाला मिलता है इसी से दमालू बनाएए समोसे बनाएए रेड रोल बनाएए शर्विक बनाएए जो कुछ भी बनाना है तो हरी का हम मसाला लेते हैं इसके बार हम इसी नूँ इसको ट्राइब करेंगे तो तमावी मसाला डालेंगे एक चमाच हम आपको दिखाने को इसमें हमारा अम्चु रालक से मिलाने की ज़रूरा प्राइब तर अपर करेंगे प्राइब ली अवость करीं ठीक चेती हचला नृ margin मार अम माल इसला नतर बाल्य को द्राइब द्राइब यह चतत में अप्स्थे से लाल को मैं पूर्द मिने तक ही भलत मिल नहीं मैं द्न है करें स्याज केप़र चालि में बाइस्त कर्छा करD बार PB अव इसमें हम पौरा कॉरा मुष्वारी आपक्षिज बढ़ दालेंगे इशका टेश्ट को सब्ढ़ देगी कि अब हूं बुच्ते रहेंगे जूश्ते इसका को अच्छे से तयार कर लेंगे साथ में हम डालेंगे थोड़ी से हरी जुश्त हरी में निया की पत्ती जो हमने गुल कर शिर्फ रखी है और आप हम इसे काटेंगे पहले इसको हम फ्राइ करने फिर हम दन्या की पत्ति दाले इसमें करती ही हम दालेंगे हल्दी पाउडर तो इस वारा मिसाथ बहुत ज़रूरी है कुटी कोई भी इस दीजिए हम बनाते हैं हल्दी पाउडर जालना ही पत्ता लिया है इसलिए हमने टुटी लाल मिस दाल दिया है बच्टम चटपटी सी हमारी अब आप इससे मसाले से समोसे बना सकते हैं मैडा सान कर जा द्रेजोल बनाए या सैंट्विच बनाए अभी तो हम ब्रदोल बनाने जारे हैं इसकी मैंने तयारी कर दिए अब यह जब भुच आएगी तो हम इसमे धन्या की पत्ती डालेंगे भी मैंने सिंग कर रखे लाएं तो खोरी सी हम धन्या की पत्ती इसमें जालते हैं क्त्त्त्ती कोई कि बहुत अच्छी कुश्बु आती है घन्या की पत्ती डाले से बायवाय। जन्या की पत्ति डालते ही तो hill … नसाली के साथ में कुश्बु और घन्तती है … दोगनी हो रहती है और मिर्च के साथ में हम जो लाल खुटा मिर्च डालते हैं तो उसका तो कोई बाती है ज़्यावे नहीं अब देखें हम इसको बोच रखेंगे बहुत बढ़ने हैं तरहें इसके मिली चिपक नहीं रहा है मोटे तनेती पढ़ाई पैन कुछ भी आप लेंगे और उसमें अच्छे से त्याब है ब्रड रोल को छानना परता है और सैंड्विच को सेखना परता है बस इतना अंतर होता है देखें आलू हमारा बिल्कुल रड़ी हो चला है ऐसा भी आलू रहेगा और बहुत अच्छे से प्रड़ी है और इसको भी ठंडा होने तक हम वेट करते हैं और कैसे ब्रेग में बरेंगे और चानेंगे तो हम आपको उसका प्रसेज आपको आगे बिखाते हैं थोड़ी सी धनिया की पत्ती और डालते हैं ताजी आ गई थी सब्जीयों के साथ में तो हमने सोचा कि थोड अब हमने सब को मिला लिया है और इस उने आलू को सेख लिया आगे चलिए आप हम इसको ठंडा होने तक बेट करते हैं तब तक कडाही में तेल डालते हैं और आगे का प्रसेस दिखाते हैं देखिए यह हमारी बिल्कुल आलू तैयार हो गया है जो कि हमने दमालू मसाला डाल कर बनाया है हरी का और अब ठंडा भी हो गया है तो अब मैंने गैस पे कडाही रखी है और इसमें हमने तेल डाल दिया अब यह गरम हो रहा है तो सबसे पहले मैंने ब्रेड ले लिया है आप ब्रेटा को हमने एक ब्रेट में रखकर पानी लिया है बैस को और थोड़ा सब आते हैं अपने ब्रेट की स्वेल ये लिया ब्रेट ॉर सबसे जरूरी बात है puts our हमें विभूना है विभूने के बाद जो हम इसमें हम आपको यह देखिए और अब हमें एक चमब जिसमें किसी पल्टे से लिया है यह देखिए ज्यादा नहीं बनना है क्योंकि इसका हमें रोल ही बनाना है तो ब्रेड रोल को बनाने के लिए हमें बिल्कुल पतला सा अच्छे से रोल कर लेना है दो तरीके से रोल बनता है एक रोल और बताते हैं कैसे बनता है वो ये ब्रेड रोल है जो कि मैंने इसको बना दिया है तो इस तरह से भर लीजिए तो भी अच्छा है और नहीं तो आप दूसरे तरीके से बनाएंगी आप ब्रेड को ब्रेड को ग्लास से काटेंगी आप बड़े ग्लास से भी ले सकती है और छोटे ग्लास से alle आप इससे काट सकती है क्योंकि इसरोटा झूट नेगा और इससे बडा निकलेगा यह देखिए तो बीच है हिससा हम निकाल लेते हैं आप हम इससे काट लेते हैं जोывать कुल हमारे की में निकल जाती इसी तरह हम ब्रेट का सब्सक्राइब और यह किनारे का इसको फेकना नहीं है इसका हम प्रब्ड बनाएंगे जो कि ब्रेट में हम लपड लेते हैं तो प्रिस्पी हो जाता है अभी हम दूसरा भी दिखाते हैं अब इसी तरह एक पीस और काटेंगे हम यह देखिए यह देखिए अब मैं इसको भी विगो कर रखते हैं यह भी एकदम रोटी की तरह ही निकलता है जैसे इडली हम लोग बनाते हैं तो उसी तरह यह निकलता है अब इसको भी हम विगोएंगे और विगोकर फिर हम ले लेंगे यह देखिए अब हम इसमें डालेंगे एक चमच जितना मैंने पहले वाले में लिया था अब इसमें उसमें जमीन आसमान का अंतर दिखेगा आपको देखिए अब हम कैसे बनाते हैं तो इसका कोई भी जो लाल है वो साइट का हमने निकाल दिया है तो आप दोनों तरह से बना सकते हैं क्योंकि यह बहुत अलग तरीके का ब्रेड रोल बनकर तैयार होगा अब आप इसको चाहे जैसे रोल कर लीजें और अच्छी तरीके से इसको पेश्ट को दबा देजें देखा तो हमने इस तरह से बना दिया अब चलिए अब हम दोनों को छान लेते हैं आज को तेज कर लेते हैं और इसमें उसमें आपको अंतर दिखाते हैं दोनों को छान कर और फिर हम दुबारा हम इसको विवो कर एक फिर बनाते हैं जो हमने समुचा बनाया है तो इसका किनारा हम केवल निकालेंगे आज गरम हो जा रही है तो हम इसको इसको दोसरा भी तयार कर के लिखा के इसे और साइड से जितनichen से लिजिए कि आपका बिल्कुल ब्राउन पिस बिल्कुल भीन कर रहा है का जिसका हम homemade क्राम बनाते हैं तो मिक्सी में हम इसको तो और ने कर रख लेते हैं फ्रीजर में डाल दीजिए तो आपको जब भी बनाना हो लपेट लीजिए यह देखिए जब यह सेंड्विच बनाएंगी तो आपको लगेगा कि सेंड्विच कैसे बनेगा बहुत अच्छी तरीके से बनता है अब इसमें थोड़ा सा ही पानी हमें डालना है ज्यादा नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा छोटान हो जाएं और इसमें भी हम एक चमाची य इतना भी हम भर लें पर हमको उतना ही भरना है अब यह देखिए हम बेशन से भी बनाते हैं आलू को भरते हैं आलू बंडा हो जाता है पर हम ब्रेड से बना रहे हैं तो यह इसको हम बताते हैं कि यह हो गया हमारा ब्रेड रोल यह देखिए बहुत बढ़िया सा यह रोल हम काल देजिए और इसका ब्रेटकन बना लेजिए चलिए इसी तरह हम इसको चान लेते हैं बहुत अच्छी क्रिस्पी तयार हो जाएगी कि अब हम सबको चानते हैं और आज को बीमी कर दीजिए अब और साथ में फिर हम एक ग्रेट को पूरा ले लेते हैं भिगों का यह देखिए तो आपको दिखेगा कि हर तरह से ग्रट्रोल बनाई जाती है इसमें भी देखिए एक चम्मच हम डाल दिये हैं जादा नहीं डालते हैं क्योंकि आलू आलू जादा सबको पसंद नहीं आता है अब देखिए कितना बढ़िया सा यह रोल फिर बनकर हमारा जैसे हम नार्मली एक ब्रेड रोल बनाते हैं यह देखिए बहुत बढ़िया सा यह रोल अमारा बनकर तैयार हो जाएगा देखिए अब हम इसको आज को तेज करेंगे और पलतने भी वाले हैं जैसे पलतेंगे वैसे क्रिस्पी बिलकित ब्रेड रोल तैयार हो जाएगा अब एक ब्रेड रोल और हमने बना दिया है इसको हमने करने के लिए डाल दिया है अब इसको साइड में रखते हैं अब कैसे सर्व करेंगे उसको भी मार को दिखाते हैं अब आप इसी तरह सारे ब्रेड बना सकते हैं और हमने चलिए प्राल कर दिया है अब हम यह तो तरह हैं बहुत बढ़ना सा कुस्की सा हो जाता है आप चाय के साथ ठाना है या जैसे भी आपकी इच्छा है आप वैसे खा सकते हैं इसके बाद भी इसमें तिल लपेड लीजिए ब्रेड का रभ बनाया है उसको लपेड लीजिए जैसे भी आपकी सुझ्णा हो आपको जैसा अच्छा लगता है वैसे भी आप ये ब्रेड या बना सकते हैं इसको तलने के लिए हमने सरसो का तेल डाला है और सरसो के तेल में हम तरहा है क्योंकि बीप प्राई करते हैं शेलो प्राई नहीं है यह हमने बीप प्राई किया है अब मैंने इसको लोगा लेगा बोले हमें तक हम इसको तलते हैं क्योंकि आलू का अमारा साई है अंदर से बाहर तक है आज हम इसको इसको लाश में डाला था अब हम पास पर आपको तेखाए बहुत थोड़ना सा यह प्राई हो गया है अब मैं गैस को आपकर देती हूं सारे ब्रड़ी सी तरह हम तलते हैं बच्चों को बहुत पसंद आता है ब्रड़ों चाय कोफी के साथ लीजिए आपो वेसे ह Physics करते हैं का जी सार्व करके आपको अब देखाते हैं अब देखिए वेल्ड अर्टरे से तयार हो गया है अब इसमें हम रखेंगे पहला किरीश्पी इस देखें हम Collage करके आपको दिखाते हैं किपर दिखाया है और के साथ में आप इसको चटनी के साथ में या री चटनी के साथ में सर्व करके खाई आपस में शेयर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्स्क्राइब करें लाइक करें शेयर करिए वेल आइकन प्रेस किजिए आने वाला वीडियो आपके पास इसी तरह पहुंसता रहेगा तैंक्यू अब मैंने इसको काटने के लिए सोचा था कि काटकर आपको दिखाती है तो आलू इसके अंदर कितना पढ़िया भड़ा हुआ है और इसको भी काटकर दिखाते हैं जिसको मैंने क्रिस्पी बहुत है यह देखिए बहुत अच्छा सा क्रिस्पी सा बन गया है चलिए हम साथ में खाते हैं चाय के साथ में और आप लोग इसको आपस में शेयर करिए और बनाई एक बार हमारे अंदाज से बनाईए फिर देखिए यह कैसा बनता है थैंक यू